देखिए, इसी प्रकार की बैच पहले चल रही थी जो कि न्यू बैच के नाम से हमने स्टार्ट किया था, लेकिन अब इसको हम टारगेट बैच के नाम से स्टार्ट करते हैं। मीन्स कि अब आपको सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड क्वेश्चंस ही दिए जाएंगे, क्योंकि बहुत जब वक्त रहता है तो डिटेल में चीज़ों को बताया जाता है, पढ़ाया जाता है, समझाया जाता है, बट जब वक्त कम रहता है तो टारगेट बैच करके हमने स्टार्ट किया है और इसमें सिर्फ एग्जाम ओरिएंटेड चीज़ें ही होंगी, ठीक है। जैसे कि क्लास नंबर चौथा इसको हमने नाम दे दिया है, चूँकि पहले के जो तीन क्लास थे ना वो डिटेल वाले थे। खैर यहाँ से शुरू करते हैं। देखिए, यह क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछा जा चुका है और एक नहीं एक से अधिक बार कि प्रोटीन किससे पचते हैं या किसमें पचते हैं कह सकते हैं, तो लाइपेज से पचते हैं। किससे पचते हैं? लाइपेज से, ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा। पीलिया रोग किसे प्रभावित करता है, तो कौन से अंग को प्रभावित करता है, तो यकृत को करता है। बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, याद रखिएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखिए कि प्रतिरक्षण तकनीक का विकास किसने किया था? प्रतिरक्षण तकनीक का विकास किसने किया था? तो लुई पाश्चर ने किया था। यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी सही हो जाएगा। देखिए एडवर्ड जेनर जो हैं, ये भी पूछता है ना, एडवर्ड जेनर ने किस चीज़ का किया था? चेचक के टीके का आविष्कार इन्होंने किया था। ईमेल का आविष्कार किसने किया था? काफ़ी इंपॉर्टेंट ये भी है, तो ऑप्शन नंबर डी हो जाएगा, वी ए शिवा अय्यादुरई इन्होंने किया था। नेक्स्ट है कि निम्नलिखित में से कौन सा केरल का लोक नृत्य नहीं है? अब केरल का लोक नृत्य नहीं है क्वेश्चन पूछा, ध्यान दीजिएगा। तो यहाँ पर ना चपेली जो है, ऑप्शन नंबर जो डी है चपेली, ये केरल का लोक नृत्य नहीं है बल्कि यह हिमाचल का लोक नृत्य है। बाकी कथकली कह सकते हैं या थुलाल है या को कोयकोटकली है, तो ये जो है या, या कि फिर मोहिनी अट्टम है, ये सभी केरल के लोक नृत्य हैं, ठीक है। नेक्स्ट है कि a better India a better world, क्या लिखा है? A better India a better world पुस्तक के लेखक कौन हैं? तो इस पुस्तक के लेखक कौन है? एन आर नारायण मूर्ति। कौन है? N R Narayan Murthy. Next question देखते हैं कि बुल्स आई किस खेल में प्रयुक्त होता है? बुल्स आई किस खेल में प्रयुक्त होता है? तो यह शूटिंग में होता है। किस में होता है? शूटिंग में, ऑप्शन नंबर डी से हो जाएगा। अगला है कि उत्तर कोरिया एवं अमेरिका के मध्य वार्ता के लिए किस स्थान को चुना गया था? तो ऑप्शंस आपके सामने हैं और यहाँ पर ऑप्शन नंबर क्या से हो जाएगा? बी, यानी कि सिंगापुर। नेक्स्ट है कि भारत द्वारा निर्मित चार चाबहार जो है कि बंदरगाह का निर्माण किस देश में किया गया था? तो यहाँ पर ऑप्शन नंबर सी हो जाएगा ईरान। ईरान की मुद्रा क्या है? आप कमेंट बॉक्स में भी कमेंट करिए जस्ट राइट now, Iran की मुद्रा। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि ऊपरी सदन यानी कि राज्यसभा के कितने सदस्यों की नियुक्ति भारत के राष्ट्रपति द्वारा की जाती है? एक से अधिक बार यह क्वेश्चन पूछा जा चुका है और यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी से हो जाएगा यानी कि बारह। देखिए ऐसे ये जो बारह व्यक्ति होते हैं ना, वो ऐसे व्यक्ति होते हैं जिन्हें कला या कि फिर साहित्य या कि फिर विज्ञान या कि फिर समाज सेवा जैसे सहकारिता के क्षेत्र में विशेष ज्ञान का अनुभव होता है। ऐसे लोगों को, ऐसे बारह लोगों को मनोनीत करता है कौन? राष्ट्रपति। नेक्स्ट है कि बुद्ध के उपदेश किस भाषा में है? तो बुद्ध का जो उपदेश है वो पाली भाषा में। किस भाषा में है? पाली भाषा में।
नेक्स्ट है कि सोलह सौ बासठ में पुर्तगाल के राजा ने इंग्लैंड के चार्ल्स द्वितीय को कौन सा भारतीय तटीय शहर जो है कि दहेज के तौर पर उपहार में दिया था? तो यहाँ पर क्या ऑप्शन सही हो जाएगा? कौन सा शहर दिया था? Mumbai. Option number A is right here. Next question देखते हैं कि किसी वस्तु का बाजार संतुलन किससे निर्धारित किया जाता है? तो किसी भी वस्तु का बाजार संतुलन जो है वो वस्तु की मांग और आपूर्ति पर निर्धारित किया जाता है। वस्तु की मांग और आपूर्ति की शक्तियों का संतुलन, ठीक है। नेक्स्ट है कि निम्न मूल्य, सॉरी, मूल्य और उत्पाद किसके बिना बाजार ढांचे में सर्वाधिक तत्व होते हैं? तो यहाँ पर पूर्ण प्रतिस्पर्धा, option number B is right here. Next question की तरफ बढ़ लेते हैं। अगला है कि मेडागास्कर सबसे बड़ा द्वीप है। मेडागास्कर सबसे बड़ा द्वीप है, तो ये कहाँ पर है? हिंद महासागर में। Option number A is right here. Next है कि ग्रेट साल्ट झील कहाँ स्थित है? ग्रेट साल्ट झील कहाँ स्थित है? तो यह है यूएसए में, यानी कि संयुक्त राज्य America. Option number B is right here. Next question देख लेते हैं यहाँ पर कि भारत के किस राज्य को सिलिकॉन टेस्ट के नाम से जाना जाता है? किस राज्य को सिलिकॉन टेस्ट के नाम से जाना जाता है? तो ऑप्शन नंबर सी यहाँ पर हो जाएगा। किस राज्य को जाना जाता है? कर्नाटक को, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। सॉरी सॉरी यहाँ पर देखते हैं एक क्वेश्चन। भारत के राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है। तो भारत के किस राज्य को सिलिकॉन स्टेट के नाम से जाना जाता है? तो यहाँ पर ना ऑप्शन नंबर सी से हो जाएगा, यानी कि कर्नाटक। दुलहस्ती पावर स्टेशन किस नदी पर अवस्थित है? दुलहस्ती पावर स्टेशन की बात करें तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन नंबर सी यानी कि रावी पर। अगला है कि भारतीय संविधान के किस मौलिक अधिकार में कहा गया है कि यदि किसी नागरिक को लगता है कि राज्य द्वारा उसके किसी मौलिक अधिकार का उल्लंघन हुआ है तो इस अधिकार का सहारा लेकर वह अदालत में जा सकता है। तो किसके अनुसार? यहाँ पर ऑप्शन नंबर बी हो जाएगा, संवैधानिक उपचार का अधिकार, इसके अनुसार, ठीक है। नेक्स्ट है कि लोकसभा का कार्यकाल कितनी बार छः वर्ष तक बढ़ाया गया? लोकसभा का कार्यकाल कितनी बार छः वर्ष तक बढ़ाया गया? तो ये एक बार ही ऐसा हुआ है। ऑप्शन नंबर क्या हो जाएगा? ए सही हो जाएगा। तो डियर स्टूडेंट, यहाँ पर जीके के लिए ना टारगेट बैच के लिए इतने इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, इसमें से ना जो नब्बे परसेंट क्वेश्चन थे वो कई बार रिपीटेड क्वेश्चन थे, ठीक है। तो इस प्रकार से हम क्वेश्चन आपको करा रहे हैं ताकि ये जो क्वेश्चन है कि रिपीट होते रहते हैं बार बार, अगर दोबारा फिर से रिपीट हुआ तो आप डेफिनेटली इसको सही कर पाएंगे, ठीक है। चलिए, जैसे कि आप देख सकते हैं कि एक बार फिर से हम दोहरा देते हैं, जैसे कि बुद्ध वाला ये वाला क्वेश्चन रिपीट किया गया है, ये कितने सदस्य मनोनीत होते हैं, और ये भी, ये दोनों क्वेश्चन ऊपर का जो है ये भी बुल्स आई, ये भी कई बार एयरफोर्स में पूछा गया है। बुक से क्वेश्चन पूछता है, मतलब कि नृत्य से तो डेफिनेटली पूछता है, इसके ऊपर हम अलग से टॉपिक भी कराएंगे। प्रमुख राज्य जो हैं उनके अलग-अलग जो लोक नृत्य होते हैं वो भी हम आपको अलग से कराएंगे। और साथ ही साथ देखिए यहाँ पर पीलिया का और प्रोटीन किस में पचता है, ये क्वेश्चंस कई बार पूछे जा चुके हैं, ठीक है। तो उम्मीद है कि आपको इन क्वेश्चंस की महत्वता को समझ में आ गया होगा आपको। बाकी चीज़ों के लिए मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।